चार रांती अभियान, निसी को कहते युग निर्मान, यही संकल्प हमारा, यही संकल्प हमारा आजनों चिंतन छे, मननी शांती, मनने शो कोई जानता वोई, तेवी बे लाक्षन ताओ छे, चंचरता अने सुख लालशा वांद्रानी मापक उच्छर कुदर करवा थी, रखरू छोकळाओनी जे मन फावेत्तें सहल छपादा करवा थी, के पक्षिनी मापक अहीं तही उडिया करवा थी, तेनी चंचर रूत्ती ने संतोस मरे छे मननी सक्तिनो मोटो भाग्यो विच्चारोंना मैलोनी दुनियामा सजावामा अने एमा त्रीव्य गतिती भ्रहवन करवामा तेमा अच्चतेनी जन्जारों पाछर खर्चाई जाए छे मननी सक्तिने आम गर्ती अटका आवी अने तेने चोकस अने सार्थक हेतु मारते केंद्रित करवी एनु नामज योगा भ्यास सक्तिनो आओ योग्यो उप्योग जीवन मा स्पष्ट अने चमत काडिक प्रणिनामो लावे छे पचात अवस्तामा बरले प्रक्ति सिल्ता आवी जाए छे वर्टकवाने बरले प्रचंड पुर्षाथ नी पवडुत्ती विक्षावामने काणे परिस्तिती ओप अनुकूर्थ तती जाए छे प्रक्तिना जाद्दनो एकठा थवा लागे छे बोतिक तब छे आबिजी दिशा बोतिक सोखोनी वास्णा त्रुष्णा अने अहंकार संतोस्वाथी मर्ताक्सानिक सोखोनी नधी पणतु आनननी छे आननन ओब भोक्ती नै पणतु उन्नती अने त्याक्ति मले छे सोख ए मननी बाबत छे जियाडए आनन अने आत्मसंतोस ए आत्मानी सोख लालचा माटे तेवाईलू मन आनन आश्वादने जानी सकतू नथी अने मन जेने जानतू ना होई एमा उंडु काईमी किसाचू आकशन सक्या छे ज नही विशे वास्णाना लालचू मनमा आनन पा इच्छा थती होती नथी तेने मांटे मनने केरवू पड़ेची आवास प्रसिक्षननी प्रक्रियाने तप कहेची तपस्विनी आधत मां तनाय गेला सुखो त्यागवा पड़ेची ए अर्थ मांच कष्ट सेवू पड़ेची एमां सारीरिक सुख्षगवडो छोडवी पड मांसिक अनन्द प्रमोध मां पन अवकास रेतो नथी औने आदश निष्ट आचनने काने आर्थिक क्रिते पन आत मंदायला रहेची देखिती नजरे तो आवा पनी नमो पामवानो प्रयास नरी मुर्खामीज लागेची पड़न्तु उत्तम वर्दानों प्राप्त करवान राजमार्ग आच्छे केडूत विद्यार्थि पाइलवान मजूर दंदादारी केकलाका वगेरेने प्रक्ति अने प्राप्ति पामवा माटे बारक जेवी चिंचताने मन माती दूर करवीच पड़ेची छे मने मनने पोताना नीरस जिवा लागता प्रयाजो नमाच केंदर जित करवू पड़ेचे मोद्र सोकना टेवायला इना साथी सबंदियो एमनी मस्करी पाण करेची परंतों बदा जानता होईचे के जे लोको मननी चंचत्ताने अंकुसमा राखी ने तेने पोताना द्याई माँ नियो जित करी राखेचे तेमने जिसर्वारे बुद्धी सा मानुवामा आवेचे खेतीवाडी, सिक्षन, पहलवानी, आर्थिक प्रगती, कल्याकारीगरी, वेग्नानिक, संसुदन, क्या पची दाश्निक चिन्तन दाड़ेक सेत्र माटे आच वाद छे बार्तिय विद्वानोय मनने संसकारी अने सूद बनावानी पंच कोशिय साधन एक सतंत्र भागेच राख्यों छे, आ मनो मै कोश नो अर्थ छे, विचा शिल्न ता अने विवेक भुधी, मनो मै कोश तेनो अर्थ अने तेनी विदी, मन काई एकला मानस जरावतो होई, एवु कोई तत्व नथी, धलेक सजीव प्रानी ने मन होयत छे, जीव जन्तु के फ दा पतंग्या पाण एना वगर ना नथी, परन्तु मनो मै कोश ना सुग्न जानकार होए, मननी दोर देशी तर्क तेज अने विवेक शिल्ताना आधारे विस्थूत विव्याक्या करी छे, मननी हालत पवन जेवी छे, ते स्वाबाव गत रिते कोई एक दिशामा सिमित जर देही ना थी सकतू, परन्तु मन मो जीवनिया पसू के मुक्त पंकी नी माफक दे गम मे तेम गम मे त्यारे उच्छर कुदर करे छे, तेने योग्या दिशामा वारू उने विचारवो ने निर्थक के बिन उभ्योगी प्रवामा वे ता रोकी ने तेने निश्चित दिशा के मार्ग तर पकेंद्रित करू ए मनस्वी होवानू मुक्या निश्चानियो छे, महनो पर विजय के काबू धरावो ए आनू नाम छे, जंगली हाथीने पकडिने तेने अंकुष्मा राखवानू कारिया मुश्किल तो छे, पान तेनी उप्योग्या पान एटली वधारे छ आथी जंगली होई त्यारे रुक्सो औने जुपडाओने तोडी उखेडीने फेकी देतो होई छे, औने भुक्यो तरस्यो आडे दर्ड भटके राखतो होई छे, परन तुर ते अंकुष्मा आवीने पालतू बनी जाई, त्यारे तेनी जिवन सेली निश्चित औने नियं पत जंगली हाथी साथे करी सकाई, आवेश की आवेगना उन मादमा गेरायला मालस गम्मे तेवा विचारों, औने आचरां करी लेतो होई छे, उत्तेजनाना समय ना आवा विचारों, औने कृत्यो जीवन बर्ड पस्तावों करावे छे, औने पालावाल बुक्षान कराव कितला अजुकता असंगत होई सके छे, धस्मस्ता आवेगने आवेश ना प्रवाने काने विवेक भुधी सुन्यों थही जाये छे, औने कसू समझी सकातू नथी, कदाज पागलनी माप हत्या के आत्म हत्याना नहीं, तोई तेनिस पर सांथ चीते विचार करवानी जात अब जे, एवा कामोत तो अनाई से थही जाये छे, एटलाई मनुस्यों आवा उद्धत कारियों करे छे, अने थवा तो जाने मन मण मड़ी गई होई, तेम किंत कर्तव या मूर्ट बनी ने जीवन हवेरफी नाके छे, तेमनी आवी अंधकार माई हालत मां थी, उगारे ते उग्तता होई छे, आवा प्रवा गम्मेते दिशामां वैत होई, तो पन मानस ने India असर, तड़ए बदू यूग्युज लागे छे, नड़ियों लाबद देखाता होई, पर तो वास्तन Тाक बहुआ क्याईक जूदिज जता होई छे, पाणी ना तसमस्ता प्रवाने न लाव ने नहेर द्वाडा सून यो जित कड़ीने तेना उपर उप्योगी बंध के विदुत मतक उबा करी सकाय ची जाले मनना प्रवाने प्रतिरोधक सक्ति वडे नाथवामा आवे अने योग्य अयोग्योनों विचार मंतन कड़ीने तेनु नविनीत काडवामा आवे त्या प्रतकालिक्सानिक लाबने अउगर्णीने बविश्यमा कायमी पणिनामों विशे विचारी सक्के एवी समर्थ अने परिपकव भुदिज मनना प्रवाने खोटी दिशामा वहतो रोकीने तेने योग्यों मार्गे वारी सक्के ची आवी सुधानानी चिंतन प्रक्रियाने म महान विध्वान तत्व दर्वनी ओ संसोधको और मनो जै मांशोज महा मानवनी हरोड मा बेस्वा माते समर्थ अने सपल निवडेचे तेवो जै दुनियाना मार्गदर्षन अने आगेवानी करी सक्क्या ची अने पोताना महान करतव योबड़े इत्यासने यसस्वी बनाव आँ सक्क्या छे।ा बदा मन्यों अंकुषमा राखी ने तेने योग्य दिशामा वार्वनू जानता हता। अने तेमनी मुख्य विशेस्ता आती सामानिय मानस नू मान तेनी मासिक चेतनाने हवामा उर्था तनकलानी जेम निर्थक अत्वा अनर्थ कारी स्थितिमा बटकती राखे छे। यारे मननी मानस ना मनना एक एक तरंगोंने निर्थनर्मा राखे मननी उपर योग्य और योग्योंनी कसोटीनी लगाम राखीने तेने काईक महत्व पुणा हेतु सरे एवी दीशामा अने एवी गतिती चालवा देछे। इच्छावने योग्य दिशामा वार्वामा अने विचारनू आयुजन कर्वामा सपर्ता तरकबुदी प्रखर होई तोज माडे छे। आम आत्मदमन करी सक्वा चेटली हिमत होई तोज मनो निग्र मन उपरशयम केवी सकाई छे। योग्शास्त्रमा एकाग्रत अने चित रुत्ती उपर ना नियंत्रनू गणू मादम बताविय। छे। इनो अर्थ समगर विचार प्रकडियाने थप करी दे के एक द्यानमा खोवायला रेव। एवो नती। बणतु विचारोना अप्रवाने पूर्वर्ष निश्चित रिते चोकस प्रजवन माज लगालवो नाको एवो छे। जेमने आवी खुसरता हस्त गत्ताई जाये छे। तेवो जे काई लक्ष नकी कडे। तेमा मोट्टे बागे सारी सपरता मेरवी नेज रहेची। वेर विखेर मनो दसामा विचारोनी उंडारमा जवानी तक मरती नधी। एटला माटे कोई विशाय के बावत मा निपणता के भावत मर आवती नधी। दुनियाना विशेगनोंने आवकारती होईची। अहित दरेक ख्षेत्रमा एवननी चरूर छे। अने आवी उपलब्दी बुद्धित या तुडिय वडे नई पन गाध मनोयोग वडे मरती होईची। आवा गाध मनोयोगनों वर्दान मेडवामा टेज जे प्रयास पडिश्रमों करवा पडेचे। तेने ज मनोयोग कोष्णी साधना कहेची। आज संदर्मा वेगनानिक अभिगम उपड़ खास्त यान आपा जेवुची। कना समयती वाद, पेद, काप, अपचो, कबज्यात, रूटू पलतो, बेक्टरिया वगेडे साध्रे कड़ोगनों मुख्य कानन मानवामा आवेची। परंदू आदुनिक सोथ खोड़े साबित करियो छे के सरीना एक एक अंग अने किरिया उपर मनो सक्तिनों पूले पूलो अधिकार के नियंत्र होईची। आदुनिक संसोधनों प्रमाने बाहिया कानों थी उत्मन्तता रूगोने तो सरीर नी जिवन शक्ति आप मेरेज मटारी देची। कत्वा तो ते सामानिया सार्वार्ती पन मटी जता होईची। परन्तु जटिल के कष्ट साध्य रोगोत तो सामानिया रिते मनों विकारनुज कारन ने पडिना होईची। तेनी सार्वार दवादारों थी नाई पन तु मननी सुद्धी करन वडेज थई सके छे। मात्र सारी रिकज नहीं मांसिक रोगोनों मुख्य कारन पन आज होईची। खडापकारियों विच्चारों के बुदिन मारात्ता लोकों सारी रिकज नहीं मांसिक रोगोती पन घेरायला होईची। कदाद उन माद के पागल पना निश्थिती ना आवे तो पान आवी असम्तुलाती घेरायला मानसनी दसा अर्ध पागल जेवी थई जती होईची। तेव कारन वगर दूख वेटता होईची अने दूख आपता होईची। तेमनी दया जनक मनोदसा जोता मात्र आपनने दूख थाईची। सारीरिक रोगियों करता मांसिक रोगियों नी संक्याने पिडा बनने वधार होईची। आवी व्यथा माथी छुटवानों उपाई होस्पटलों मा नहीं। पड़नतु मासिक संसोदननी साध्नावों माती मरी सके छे। आवा उपायके उप्चार करवाना विजा प्रकारों पन होई सके। पड़नतु अध्यत्मक विज्णानना आधारे मनो मै कोष्णनी साध्नाना माध्यम धावणा एक कार्य सहिलाईती थई सके छे। सरीर्मा विचारोंने कार्यरत राखवानुक कार्य चेतना तंत्र अने नलिका रहित गरंतियो द्वाला थायेची। आपना समग्र सरीर्मा नान तंतु जाडा ने जेम विखडायलाची। नान तंतो सामाने रिते सबेद रंगना अने तारनी मापक नकर होईची। आपनी बदी मास पेशियो नान तंतो ना आधारेच चालेची, धरेक पेशियो पोस्तो मुख्यक नान ततु सुत्री जेवो जाडो होईची, त्यार पच्छी नी तेनी साखाओ अने उप साखाओ क्रमस पात्री थती जायेची, येटलिक प्रसाखाओ तो सुत्रना तातना ज जेवी बारिक होईची, सुक्ष्मसरी नी हिल चालो नी स्पष्ट अने चोकस असरो स्तूर शरीर उपर परती होईची, मांसिक आंत्रिक प्रोगोनु कारण दबावी लाखिला गंदा विच्छारोच होईची, शरीर भिग्णानों पन एओ अभिप्राय चे के मात्रों मां पुस्तक लेखक, डोक्टर उके लक्ष्यू छे के पागल पणू, जडता, लक्वा, पेर, कोड, डाल, पडवी, रक्तपात, गर्बणाम, मुत्ररोग, काचो, गर्ब पड़ी, जवो, चाबडिना रोगो, गड़ मुदल, आड़ो, अगेर अनेक आड़ोग्या, बगार न विचारो, अने सुक्ष्म सरीर ना विकारो मात्र होई छे, तेज प्रमाने केरवायली सक्ष्टिकोन, स्वस्ट अने उदात विचारो, अने आदस्वादी विचार्ष्र नी सुक्ष्म सरीर ने तेजरसी अने प्रखार बनावे छे, जेनी स्तोर शरीर उपस पष्ट तेवी सिदी असर पड़ेची आज सूधी थैला आवाज विविद्ध आधुनिक प्रईगुद्वारा मनने के मगजने कर्ष्ट शरीर्ना अनू उने अनू ने तकलित मा मुक्तु होईची द्रूना इश्रा के क्रोधनी चेरी असरो शरीर्ना रोमे रोममा तर्तज पसरी जत अने मनमा आनत अने प्रसंतानी लहर उठे तो शरीर्ना अनू अनू बुलत कित थाई जाए शरीर्ना दरे कानू वरस्पर गाड आतमेता अने एक अनू बाव राखेची एक अनूनी दसार थी बदा अनू प्रभावित थाईची तेथी तेमना सूखने दूख पर एकज अनूखी होईची तारी लोग के एक मानस ने खुब गोक लागी चे उने सामे स्वाधिश पोजननो थाल पड़ेलो चे तेज वक्ते तेने योग्या प्रियोजनना मृत्योना समाचा नो तार मड़े चे ते वाचतानी साथेज ते पिडिय जनननी बदी यादो एक दम अगलुत थाई जाये चे मनना सवेदनानो उब्लो आवी जाये चे मननना मनना जिक्के मस्तक ना अनू नी आ प्रतिक्रिया नी आखास्री ना अनू उपन तातकालिक असर पड़े चे जीप सुखावा माडे चे अत्यार सुधी उच्छर कुत्तर गड़ी ने चीशा चीश क जरी ने भोजन मागी रहलो भूक वधार नारा अनू एक एक कम कमी ने सांत निश्क्रिय अने हत प्रत थाई ने चुप चाप बेशी जाये चे रधाय तेमज अनिय अंगो पार निर्जिव जेवो थाई जाये चे अयू बढाय आवे चे आ खंदारा आवाल लागे चे शरी डिलू डब पड़ी जाये चे आम दरेक अंगो पर आवो प्रभाव पड़े चे एना तिस पठ थाये चे के मस्तकना अनोनी आ बाव जसानी तातकालिक असरी पड़ असरो दरेके दरेक अनो पर पड़ती होई चे खोपणी नी बाहार नी तेमज अंदर नी रक्तवाहियो न पेशियो लागणियो अनुशार संकुचाय अने विस्त्रे चे तेमज अति सवेदन शिल प्रति क्रियाओ दाखवे चे अस्वस्ट बावनाओ जुदा जुदा साडिरिक रोगनु कारण बने चे शामानिय मान अथाना दुखावा थी लईने माइग्रेन नामना खोपड़ कारक रोग लागणियो ना उसके राट के तनावने कारने थतो होई चे अवा तनाव थी खोपड़ियो नी रक्तवाही नियो संकुचाय चे तेना थी माथानो दुखावो सरू थई जाय चे आजकाल ना माथाना दुखावोवा 25 टका केशो मा पावत्मक तनावच मुच्य क कारनल होई चे लागणियोंनी जरब उतार चडावने कारने पेशियो मा उत्पन थता तनावना कारने गणा लोकोने जम्या पची लीवर यकुद बाडेत थतु गयू होई अने खोडाक निचे जनाज उतरतो होई तेवो नुबो थतो होई चे तनाव वदी जाय तो फुल् लागए चे ओटकार आवा पेट मा चुक आवी वायो विकार चामली न विकार एकी जिमा के खंजवार आ बदा विचारोना तनाव माती उत्पन थता नायू रोगो चे अवे तो एम पन जानमा मडियू चे के कमरना दुखावाना मोटा भागना केसो मा पन विचारोने तना वर एज मुख्या कारण होई चे विचारोना तनाव अने विक्रुत ना काने जमोटा भागनारोगो थाय चे ए जानिया पची दड़ेकने विचारोवो वर नियंत्रन कैरिते मेरवू ए प्रस्ण मुझवे चे रोज बड़ोजना जीवन मा समझ बुर्वकनो द्रष्टिको लगबग शक्या चे चिंद्गीने बार रुपमानिया वगार खेल दिली पुर्वक चीववानी टे उद्वालत शक्या बनी शक्या चे पोतानी मर्यादाओ जानमी पोतानी शक्तियोनों सर्वत्तम उप्योग आयोजन करवो मालू मालू ना पोकालो थी दूर रहिने पोता जवाबदारियोंने समझवी तता निभावी तेमों जीवनमा कायम सजनात्मक पवडुत्यों ना विकास्ता जेविच आविट्टेवो पाडवानों एक राजमार्ग चे शामानिया डिते आपने कठोल ता कोद अने वात वात मां जगडो पडवानी शक्तिनों पडियाई म ब्रह्मा राचिये ची याले मानस सास्त्रियों य्ने 12 समान जेष्टा धाने ची आ बदा निरभता ना चे नोची सक्ति शाडिये मानस निभीमड अने मकम होई चे कळोद अने कझियारी खोडी ये निर्भतानी आड़ प्रःदास्ट ची शाद दागी अने सयम थितेवे सक तिनो मुख्य स्रोथ चे अने पोतानी नबलायो उपर नकामी खीज जनावी एतो कोई दिते फायदाकारक नथी उस संस्कारों मननी सप्पाटियो पर दिमे दिमे जामता जाये चे तेनी नाबुदी पर दिरे दिरे थाई चाये चे एने माटे सततत देव पार्वी एज सर्व तम उपाई चे मननी कटलता अने अने तिक कृत्यों जरोग नो आधार होई चे अने मननी पवित्रा तास ने करूना अने विशार मानवी अपड़ेम द्वाराज आवा रोगों साहिलाये ती मत्टाडवानू सक्क्य बने चे ए वात हमेशा ध्यानमा राखवी चोहिए मननी सपाय के सुधी करण आधुनिक मेगनानीक साधनो वड़े पन सक्यो चे अने आध्यात्मिक साधना उपायो तो तेना करताई वदाड़े समर्थ अने सक्ति सारी होई चे तेनी असर तो उल्टानी वदाड़े पड़ती होई चे मनवयोग कोस्षरित अने मनना समग्र विस्तारने पोत्ताना पालोमा आवडी लेची ते आ बन्ने प्रभावित हरेची मननी गुच्वडा बड़ी के विक्रुत स्थिती प्रवर्ती होय तो तेनी प्रतिक्रिया रूपे साडिरिक अने मांसिक आरोग्यों उपर नुक्सान काड़क असरो वड़ेची एना थी व्यक्तित्व खिन बिन थाई जाईची तेनी असर एठर दस्टिकोन अने वेवार बनने अस्तवेस्त थाई जाईची पनिरामे आखिक काडिय सेली अने काम काज बद्धुई खराब थाईची आवी स्थितिमा आपतियोज उभी थाईची ए तदन स्पष्ट चे बधी बाबतोमा अवड़ोतो उत्मन थवा लागेची कंशकास अने मुश्कलियों आक्रमन फाटी निक्रेची आखु जीवन नडक जेवु बनी जाईची आवी नडकनी यातनाओ माती बीजु कोई छोड़ावी सकतो नथी कारण के आपने आवी आपतो ना दोस्ट उपलाओ बले गम्मेते ना माते भुडारी दैये पां खरेखर तो इनुकाल आपने पोतेज होई एची परिस्तितियों अमेशाद मनो दसाप्रमानेज गडातताई होई ची एस सत्य एकलू सबस्टे के जेने आवगर्नाने कोई आवकास रज नथी आपने जातने बदलिया सीवाई ए नडक माती कोई रिते उग्री सकता करम्मा उत्मंतता जुदा जुदा अवलोधनी छुटकालों मेरव्या सिवाई आपनों उदार थाई सकतो नथी तेमाज समस्याओ अने अबावो थी भूकती मड़ी सकती नथी संब्लुद्धी प्रक्ती औने सुक्सांधी नी सगडी संब्वनाओ बीज रुपे आपने अंदर स्रमायली छे सत पवडुतियों नी टेव औने सत बावनाओ ना देवता आपने दिव्य वर्दानों बक्षे छे आंत्रिक भैबाव वज भाहिय के भोतिक सिध्यों तरिक के बहार आवता होई जी आत्मा खोच अने आत्मा सुधार चिवननों सोती मोटो प्रुशाथ अमानों आवयो छे तिने साक्साथ कल्पव रुक्षनी उपमा आपवी सकाय बनो माई कोश्णों विग्णान अने तिनी साधना आपणी मासेक स्थितिने सुधारवाना रुश्यों द्वारा रचेला उपाय ची आपणी ए दिशामा आगर वधी तो दरेक रिते लाब अमेरवी सक्ये ची मनने अंकुस्मा केविर्ते राखू सामानिय मनुस्यमा मनमा हम्मेशा सांसारेक विश्यों ना विचारों आवता होईजी परंतु ते आध्यात्मिक विचारों ने ग्रहन करवा माटे तर्तश त्यार ततू नथी एनु कार्म एचे के आपनु मन हमेशा विकारों थी बढ़ेलू रहे चे तेने सुध करवानू कार्य सैलू नथी निसकाम कर्म जब के प्रानयम दा जेवा साधनों वडे तेने विकारों थी मुक्त करवू पडे चे त्यारे तेनी प्रक्रुती सभाविक अध्यत्म तरप भडे चे मन दर्पन स्रमान छे जो दर्पन साप नाव होई तो एमा तम्मे तमारों मर्डू चोखु चोई सकता नती एजरिते जो मन मेलू होई तो तेमा निस्वरने चोखा चोई सकता नती त्यारे तेनी आध्यादेक प्रेतनो द्वारा चोखु बनावी लए त्यारे इश्वरना साक्सातकार अउस्यक थाएची जो मानस नूमर सोज थाईने सात्रों ना स्वाध्याय ग्नानियों ना सत्चंग अने त्यानना अभ्यास तिनी नत्र लागेलू रहे तो ग्नानमा बदारों थाईची अने देव्या द्रष्टी प्राप्त थाईची जेना वडे पर ब्रह्मनुग्णान मेर्विववू शक्य बनेची यग्नादान दया वेदोना अभ्यास अने साचु बलू आ पांच मनना सूध करनाडाची छट्टी बाबत तपस्याची तित गटन थे पन मन सूध थाईची तेना थी मद संत महात्मा हो साथे सचं करवानी तक मडेची जप निष्काम कर्मो यग्ना ब्रह्मचरिय संधिया तिर्स यात्रा सम यम दम अने नियम स्वाध्याय तप वडत स्यवा संत्यवा बदक मनने सूध करवाना शाध नोची आवा सूध पूण आनंद चवाईलों रहेची ए नकीची मंत्र बण मनने सुन्ध करेची पड़न्तु पोपट्नी मापकरटन करवाती बहु ओछो लाब थायेची मंत्रने बावना सहित जपवामा आवे तो तेनू बहु चमत कारित भड़ मलेची या सुधी मंत्रमा आपणा मननने पू अने दया उड़ती दाखवानी टेव पण मनने सुध करवाना उंदा वेवार छे आपणी आखो मात्र जोई सके छे कान मात्र साम्डी चके जीब मात्र स्वाद लई सके छे त्वच्चा स्पस अनुबो विशे नाक मात्र सुंगी चके पड़न तो मन जोई सके छे स्वाद अने साम्पली सकोचो मन अने इंद्रियो एकच छे, मननो विक्षित रुप पकार इंद्रियो ची मन इंद्रियो नो समूचे, मनने खावानी इच्चा थाए, त्याने जीब लात अने उदर नी प्रकुडुतीत कार्य थाए, त्यति जो मन उपवर काबु मेडवी सकाए, तो इंद्रियो आप मेलेज काबु मा आवी जाय चे, जे इंद्रियो ने वस करीले चे, तेनु मन अगावती नियंत्रित थैलू होई चे, पंच महाभुतो ना प्रवाधी उत्मन थैली पाचे इंद्रियो अंदर अंदर गाड सबन चे, गुनासिका अने गुंदानी उत्पती दर्ती पुत्री तत्व मा ती थै, नाक सात्रिक भाग मा ती अने गुंदा तामसिक भाग मा ती उत्मन थैली इंद्रियों चे, आव बनने सोती उच्चु दुख आपे चे, औने तेनी पर शहलाय थी सयम केरवी शकाय चे, जीब अने लिंक ज़र तत्व मा ती बने लाज, जीब सात्विक बागमाथी अने लिंग राजिसी बागमाथी आप बने पर पड़स पर शंकरायलाच। पोजन थी जन्यंद्री ने शक्ती मड़े चे जो जीब पर काबू मेरवी सकायतो बिजी इंद्रियों आपो आप नियंतरमा आवी जायेच। जनेद्रियो सोती वदू चंचर अने कष्ट दायक ची इना थी चीब वाणी कान अने आख क्रमस उचा चंचर चे आख तथा पग अगनी तत्व मां उत्पन थाय ची आख सात्विक भाग मां थी अने पग राजिसी भाग मां थी आख जोव गमे चे तो पग तेने तिया लैज जवात याल चोई चहीत चांब्णी अने वायी तत्व माथी बन याची वानी अने कान मन आखकास तत्व माथी बनेला चे जेरी ते समुद्र नदी न वड़े बढ़ाये चे नदीयों वगर संबूद्रनू कोई अस्तित्वत न थी ते ज़िते मन इंद्रियों वड़े पूलन था जी इंद्रियों वगर मननू अस्तित्वत टक्की सकतू न थी पाक, कान, अने जिब्णा आतने इंद्रियों मननी बही मुखी मनावे चे अने मनुष्यने शांसालेक बाबोतोमा आउटकाएलो राखे चे एटला माटे कोई पन आध्यात्मिक शाद्धामा आतने इंद्रियोंनी वसमा राखी ने इज मननी अंत्रमुखी बनावी शकाय चे मननी शांति माटे तिनु समन अने दमन जरूरी चे इंद्रियोंनु छोर हतारे ओए तो बल बला सादकनु मन मन पचलित थाई चे बदी इंद्रियों बटकावनार मन चे माया पर इंद्रियों अने मन मडेज पोतानी मोजारा पात्रे चे इटला माटे सादक के हम्मेशा जा त्रेवू पड़े छे वेराग्य अने इंद्रिय निग्ण द्वारा दामनी टेव पाड़ो। दालन तरिके खुप वैशा लैने कंदोयनी दुखाने जाओ। जात जातनी मिठायोंने लालचू नजले जुओ परन तु कसू खड़ी द्यावगर केने पाचा आओ। ते दिवसे गर गम्मे तेटलू उत्तम भोजन बेड़ा सवमां आवे। तो पर ते खाव नहीं। उने साव सादो खोड़ा कचलो। आम करवा थी जीब काबू मां आव पर थे आचो एम कही सकाए। बदा स्वादिष्ट भोजन नो त्याग करो अने इंद्रियो ना ओपबोग ना बदा पदार्थो छोड़ी दो। कठोड तपनी टेव पाड़ो। तप थी इंद्रियो नू छोड नरम पड़ेचे अने मन वसमा आवी जाईची। अमोक्की समय सुधी मोन रेवानी वाक इंद्रियो पर सयम केरवाईचे। एना ती मन नी चंचता अनू एक मोर्टू काण दूर थे जसे। अने तमने शांतिनो अनू बव तसे। अवे ड़ड निस्चे पुरक ब्रह्म ने ध्यान धरो। बोलता पेला विचारी जो के तमा सुधी तमाडू काम बूलिया वगरच चालतू रहें। मनमना अनूमानो कायम दड़ेक वातने वधारी मुक्ता होईचे। एना थी दूर रेवू जोई। सब्दो तोडी तोडी ने बोलवानी टेव। पाड़ो। मननू मोन तो वानीना मोन करता पंश्रेष्ट छे। बाविक मोन पार्वानी टेव। पार्वी जोई। जे पोतानी मेरे अंदर थीच। मन माथीच। वत्मन थवू जोई। त्यारेच पूर्ण सांतिनों अनुबव। थाई सकेची। एक जानीती कैवत छे। तेने मन जित्यों तेने जग जित्यों। एक तरब चबावचे बिजी तरब ब्रह्म छे। मन आ बन्ने वचे पूलनों कार्य करेची। फूल ओगरीने तमें ब्रह्मने फ्राप्त करी सकोच। इच्छाओ संकल्पो ने अहंकारों नाज करवानों अर्थ मनने पूरे पूरू वसी भूत करी देव। इतलों छे। इलामाती भार आउता से ह ने कोने गम2 में ऐक एक करीने माडी नाखो तो तमें किला उपर मिज्ये भी सको एजी ते जेम ने वीचारों अंतासा जाए तेम एक एक कड़ी ने तिनो नास कड़ी नाखो, छिवटे मननो पन नास थाई जसे, सतत परमात माना जिचारो करता रहो, तो तमें खुब सरता थी मनने जिती सक्सो, एम सपै दवस्तरों पर गुलाबी नंक सारी डिते फेलाई ची ते जिते जारे मन सांत होई, बदाज लोको प् मंत्रमुखी थाई गये होई, और मन अगनानो नास थाई गये होई, त्यारेज सत्गुड़ ना उपदेश्चो शिश्यो ना मनमा प्रवेशकरी ने पोतानो प्रभाव देखाट ची, मननो संप्ण सयम मात्रब्रह्म विचार द्वाराज सक्य ची, विजा सादलों तो साहय जो मन उपड़ काबु होई, तो तमें महल मा रहो के गुपा मा तमने कोई पड़क लाख से नहीं, मन उपड़ साई होई, तो शरीर मन साज लिते सहयम माज रहे ची, शरीर तो मननो पढ़्चायो ची, मन मा कोई पड़ विचार के रुति ना रहे, मात्र सुन्य रुतिज र येनू नाम मनो निग्र संस्कार नो नास्थतो नती, जेने मनने जिती लिदो, तेज साचो विजयी महराज छे, और जेने इच्छाओ तेमज मन ओपर काबु मेर्वी लिदो छे, तेज साचो वीर छे, जैई गुर्देव, नान एग्नमात्त में पण आहुति आपो, समास् संकटनो एक मात्रकाला, वानविया दुल बुद्धी, जे उपाय थी दूल बुद्धी ने दूल करी, सद बुद्धी निस्ता, अपना एज मानो, कल्यानो, तता विश्व कल्यानो, समादान कारक मार्ग, छे, योगरस्ती पनि श्राम स्रमा अच्चानिया जी ये, वत्मान आओ आपने साथे मड़िये मन्नी शांती मेरवानों अभ्यास सरू करिये।